नमस्कार आप देख रहें MBT News से दोस्तो राजनितिक हलचल तेज है इसके बीच अगर जेकि सुप्रिम कोट जेकि कड़ी जेकि संदिश जारी करता है अगर किसी को जेकि समच जेकि बुला लेता है और उस पर जेकि बिचार रखना इस्टार्ट करता है तो उस ब्यक्ति के द दिल पर क्या गुजरता है आप जड़ा कल्पना कीजिए और जहें कि मैं इस बात को समझने का प्रियास कर रहा हूं कि कि किस पॉइंट से गलती हुआ और कहां जाकर के महमला अचेकि अठका हुआ है जो आज बाबा राम देव को सुप्रिम कोट जाना पड़ रहा है जबक इस रुपए पेट्रॉल वाले को जेकि ओट दिलवानी के लिए ओजी तोड मेहनत करते हैं और लगतार जेकि चार सव का सिलेंडर नहीं बारा सव का सिलेंडर दिलवाने वाले ब्यक्ति का पूर्जोर जेकि सपोर्ट करते हैं और वैसे ब्यक्ति का सरकार भी है लेकिन मैं इस बात को समझ नहीं पा रहा हैं कि सुप्रेम कोट ने क्यों जेकी रामदिव बाबा को जेकी अपनी कठगरे में बुला लेता है और डाइरेक्ट नो कंप्रमाइज किसी प्रकार से कोई समझौता नहीं डाइरेक्ट रामदिव बाबा जेकी हाथ जोड़कर खड़े हो जात कि लाजमी बात बनता है आप भी इसको जे कि समझने का प्रयास करेंगे आप जो ख़बुरे देख रहे हैं उस बात को समझना पड़ता है और इस सो में सबसे बड़ी महमारी जब आये जो सबसे बड़ा कुरोना काल जेके रहा उसमें स्वरोफ प्रथम भारत को इतने उचाई पर ले जाने का प्रयास किया और सबसे पहले कुरू नील का जेकी अविस्कार कर दिया इतनी ताकतवर्च सक्क्रें वो अयरुवेट के और उनकी पास खुलकर बात करने की इतना में को ले ले किसी भी बात को ले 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 खुलकर जेकी जमकर बात करते हैं और आप ये की टेलिविजन कभी भी खोलें तो कोई ऐसा दिन नहीं है जो सुबह साम रात्री दोपहर जब भी किसी न किसी चैनल पर वो न आते हो और टीवी की सुभा न बढ़ाते हो और वो सरकार की अहिलना की बात ही अलग कभी सरकार का अहिलना नहीं किये साहब जी का जेकि कभी विरोध नहीं किये उसके बाद जेकि रामदिव बाबा को सुप्रिम कोट जाना पड़ता है इसकी पीछे रिजन तो कुछ होती है अखर दिक्कत क्या आया एलेक्ट्रिकल बॉंड है एलेक्ट्रिकल बॉंड में उनका नाम है नहीं वन निर्दोस है वो जेकि ऐसा जेकि कहीं आया फ्राड है नहीं फिर जेकि उनको जेकि आने की जरूरत कहां से पड़ गई अब इस बाद को समझे कि अपनों पर जपड़ता है न तो जेकि सीने में दर्द जेकि होती है जब तक दूसरी का दुख को आप दुख नहीं समझते हैं तब तक जेकि आप जेकि दुख से परहें अनजान है जब आपके उपर जब दुख की पहाड़ तूटती है न तो जेकि बात इस समझ में आती है कि अब मुझे कुछ करना चाहिए और वही हुआ रामदिव बाबा कि साथ अब जाके एहसास हुआ है कि जिस की तारिफ में कर रहा था वह तारिफ काविल नहीं है जिसके लिए संघर्ष किया जिसके लिए लागतार जेकि रामदिव बाबा ने जूट बोला हूँ आज fraud के चक्कर में गसीट के धरवाजे के पास तक ला रही है क्या आप भी इस बात को जानते हैं अगर नहीं जानते हैं तो आप भी उसको जानने का प्रयास किजी ना को इलेक्ट्रिकल क्या को बोलते हैं एलेक्ट्रिकल मीडिया कि टेविट टेलिवीजन पर इस खबर को दिखाया ही नहीं जा रहा है बाल कृष्ण और ये कि रामदेव बाबा जेकि दोनों व्यक्ति को सुप्रिम कोट ने फिर जेकि तेरा तारीफ को जेकि बुलाया है कि आपको तेरा तारीफ को फिर जेकि आकर के मुझे एक हल्फ नामा दीजिए और जेकि आप जेकि जब जूट बोले हैं आप जब जूट साप साप बोला है कि आप जब जूट बोले हैं तो इसकी सजा मिलेगी आप मुझे फिर जेकि तेरा तारीफ को आकर के आप हमें को बत हो सकता है कि कहीं रामदेव भाबा ने साहफ से बगावत कर दिया या स्वेम अब चुनाम उतरने की तैयारी बन गई हो हमें तो ऐसा नहीं लगता है कि जो पक्ष में है जो साथ में है सब के साथ सब की विकास में है उसके उपर किसी प्रकार की करवाई हो रही है लेकिन हमें तो ऐसा अब एहसास जी कि हो रहा है कि कहीं ने कहीं रामदेव बाबा चुनाव लड़ाना चाहते हूँ जिसके बदावलप जिपक्ष पे जिस प्रकार से इनके उपर भी या फिर रामदेव बाबा जान बुझकर अंग्रेजी दवावों को अपने बलबुत्ते जोटा साविक करने का प्रचार और प्रसार आप लोग को मालूम होगा साइन्स बहुत बढ़ा चीज है और साइन्स में उस तरक्य को यह हंसिल किया है जिस तरक्य के वज़ा से आप मुझे इस बात तो सुन पा रहे हैं यह रामदेव बाबा का अस्तित्व की बात नहीं है लेकिन इसका जब मजात बनाया जाएगा तो सुप्रीम कोट भी बकस्ती नहीं है और आप कहां तक भगेंगे इसका भी पिच्छा ज़रूर करेंगे बड़ा जुट क्यों बोला किसके लिए बोला तो जानते हैं किसका नाम ले रहे हैं कि मैंने गल्ती किया है और यह हमारी गल्ती है और किसके कहने पर जुट बोले कुरू नील जेकि बोरू नील के अधार पे कुरू नील बना दिये थे जो 200 विख्यात जेकि हमारी को जेकि मात देने का सबसे बड़ा जेकि दमा जेकि साबिक करने के लिए जेकि उतर चुके थे राम देवागा लेकिन कहीं न कहीं वह फ्राड गिरी आज उस साहव के कानू तक पहुँच गई है कि उनका एक चेला उनका एक सिस से उनका एक सपोर्टर उनके हातों से जा रहा है और वो सुप्रेम कोट में घसीत कर लाया जा रहा है या तो फिर ऐसा जेकि हो सकता है कि ब्राम देव लगया हो और वह जे कि मैं मैं बता देना चाहता हूं जानते हैं आप रामदेव बाबा की गुरु संकर देव को आज तक पता नहीं चला कि कहा है संकर देव जब निकल करके जब वहाँ पहुंचें और अपने आपको ब्रामणद बताने वाले रामदेव बाबा जबकि यादो समाज से हैं आप लोग को जनकारी होगा अपमन लेकिन यादो समाज अपने आपको नहीं मांते हैं वह जे कि उनकी भावनाओं को भी ठीश पहुंचाने के करते हैं जो क्रिश्ण और जैसे तमाब महारति भग्वान को अवतार लेना पड़ा उनसज में उनको वह नकारते हैं बोलते हैं कि मैं ब्रामण मुझे मैं यद्वन से नहीं तो किस हद तक कहां कहां जेकी जूट हो जेकी बोलेगा अब और जिसका नतिज़ा जेकी रामदियों के सामने जेकी है यह चुनावी परकिरिया में ऐसा जेकी सुर्च छिड़ा है कि जिसका जेकी हिसाब अब अपने डर लगने लगा है अब अपना भी अपनों से डरता है और इस बात से वह जान बूझ करके अनजान बनने का नाटक करता है अंग्रेजी दवाओं का बिरोध करना और साइंस को गलप बता देना और भरमक परचार करना अंग्रेजी दवाओं के बारे में गलप बाते करना या कहां तक शुभा देती है अईसे जी कि मैं आरवेट का बिरोध नहीं करता रामदेव भाबा का बिरोध नहीं करता लेकिन जो हकीकत जो सामने आई है आज सुप्रेम कुट ने जी कि यह हकीकत सामने लाया है तो फिर उस पर बात पंती है जी कि कहना पतंजली ब्रांड एक ब्रांड बना था लेकिन आप उसको जेकी ऐसे घसीट करके लाएं कि आप उसे फ्रोड ब्रांड बना दिये हैं और इसका असर आपके सामने जी कि मिलेगा आप हमारे चैनल से जुड़े रहे हमारे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद